किसी ऐसे नेता को भोट मत दीजिए, जो जारकंड की बात भी करेगा, यदि हमने पार्टी से कोई विधाय की बंगतो ना, तो दू लाग भाक्तर जार के पचीस पर्चत जतना पे तो अत्रे रखतो, बाकिये को ट्रस्ट बनेतो और पर्टेक पर्खंड वजबाइट रखतो और राष्ट्पति उद्घाटन में नहीं क्यों, ना देश का प्रोटो कॉल है, अगर राष्ट्पति जाएंगी, तो पर्धान मंत्र को खड़ा हो करूंगा वेलकम करना होगा, और ये राजा साथ को मंजूर नहीं है, बले भक्तों को चिर लग रहा होगा, बले आपको ब प्रिल महतों के जैसा भी होना चाहिए, इसने सीने में गोली खायो थे, आज बताईए, मानन्य पियन सिंग, उनका बेटा-बेटी कहां है, बताईए, मैं आप से पुछना चाहूंगा, जो धनबाद के तीन मारे से एंपीर है, सायद दोया तीन मार भीधाय अपीर है, मानन प्रिल मानिय स्री, पियन सेंग, उनका बेटा-बेटी कहां है, सायद हाइप आधिवक्ता है, यह सुप्रीम कोट में अधिवक्ता है, जैसा हमें सुचना मिली है, यहां भी है, अच्छी जगह में है, आज पता के जी मानन्य रवेंदर कुमार पांडे, उनके बेटे कहां ह बगाएगा उसमें जो चंदा बचे को से मेरा राज्जा है और हमारे राजबासिंग आप सोच के देखिए आज भी सुनिल मगर मुका मिले कभी जमसेद पूर जाने का एक बर सही सुनिल मांतों के परिवार से मिलियेगा एक बुड़ी मा एक बिगलांग भाई उनकी पत्री भी है उनके माता पिता उनकी जो मा है परिवार के साथ नहीं रहती है खर उनका वह अपना दीजी कारण है उसमें हम चच्चा नहीं करेंगे लेकिन उस परिवार में जो पलस्तर लगाने वाला कोई नहीं है उसमें अभी पैंटिंग करने वाला कोई नहीं है और आज हम लोग सांचल चुनते हैं परदेश का आदमी को जो यहां कोईला माफिया बंता है जो कडरों का कोईला का कारुबार करता है जो यहां अरबो रुपे कम आता है जमीने हमारी और कोईला का डियो ट्रांसपोर्टिंग उनके कबजे में रहता है ठिकदारी उनके कबजे में रहता है इसलिए आज मैं यही कहूंगा अरे मौत तो एक दिन सबको आएगी जारखान नेक नया करवट ले रहा है यदि राजनतीक बदलाव होता है तो राजनतीक बदलाव अगर कलम्स ताकत मिलता है तो कलम्स ताकत भरिये और एकर खुलाड़े उठाने के नोब बताती है तो खुलाड़े उठाईए लेकिन पीछे मत अटिये नहीं आप बताएए ना आज लोग कहेंगे कि हम लोग भढ़काव भासन देते हैं एक बात बताएए भासन ने वो क्यों दिया डिसी तमासा देख रहे हैं हमारी जमीने दिन बदिन लुकती जा रही है अगर डिसी जेस आज में तमासा देखेगा तो बताएए हमें कौन मचाये जाओं हम कहां गलते बताईए जीनकों हम आज गलत लगते हैं 20 साल बाद देखेगा उनकी क्याइश दिती होगी खासकर जो कॉल्फिल्ड में रहते हैं खासकर जो टाउंड शिप में रहते हैं आप 20 साल बाद आखिएगा आपका जमीन के टुपड़ा गया कहा आपका रोजगार गया कहा आपकी स्थिति गई कहा जालोडी कहा है फजिएगा नहीं है आप और हम बोलते हैं चीजराम मा तो भड़काव भासम देता है कमाइंड विंडिंग के पीछे एक जालोडी गाव था जाईए गाव को खोज गया है अरे भाई आप नहीं समझ रहें भोले बाली लोग है आप और हम तो पावरोटी निगलते हैं उल्लग हमलों का गाव पीछे आज एक भी उड़ाव का नाम है ना एक भी आदमी बचाएं और आप और हम इसलिए पहला लाइन एक बित्ता जमीन मत बेचिया हो एक भी किसी ऐसे नेता को भोड़ मत दीजिए जो जारकंड की बात नहीं करेगा क्योंकि आज ही आपके भविस का सवाल है ठीक है अब ज़्यदा समय ना लेते हैं हम लोग हम यहीं कहना चाहेंगे कि 2024 का चुनाव निरनायाख होगा 2024 का चुनाव कहीं न कहीं निरनायाख होगा यह चुनाव जहरकंडियत को मजबूत करेगा याद रखिएगा वाकि समब फार्टी देखिए एक सट कैंड है अब बाकि सब काटी बोट के लिए अपना सूर को बदलता है हमको बहुत सारे लोगों ने कहा कि बहुत सारे ऐसे लोग है जो जरखर के नहीं है लेकिन उनका वी आपको भौट करेंगे के तरणे किले कौन मना किया है हमारे लोग भी महराश्च में जाके ठाकरे लोग को भौट- करता है लेकिन विधाय थोड़ी बगता है इसलिए यह समय की दर्खास्ती और समय की मांगती इसलिए हम आए हैं नहीं देख साधर्व सा लडगा यहां तक नहीं आता एक साधर्व सा लडगा जिसको तोपचाची प्रखट के बाहर कोई नहीं पैचाता था आज वह यहां तक नहीं आता यह कहीं नहीं समय की मांगती और जाज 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 जत्रावी मैं को सिया तोणियों से कहा चाबो कि अपन भोट के भैल्यू के समझिया आप तोणिय बैट के चर्चा करिया चोगली ढहरे करला आज तो जाए के देख ले हमनी घाव में जिमें तो माय मुसी घिला जैसी एक जगा जमाँ बढ़तो डेवचिया राइक के ती अना पोड़ाए तो पोड़ाए और चुगली करे सुरू के देखता अब चर्चा करिया राज विति सकती हो कि राज धनबाज के राजा बढ़न के अठाए रहा लो और तो हैं देख कहा है लेकिनी भोड के पावर जिन्दगी भर रहा है जारखन के तकदीर के बदले खातीर जारखन के तस्वीर के बदले खातीर हमनी के पर मुका दिहा हमनी अपन रख के अंतीम भून तक आखरी सास तक जर्खंडियत के मजबूत करमें अपन जीवन दिये के काम करवो अब बहुत सब्सक्राइब कि भाई अगला नेता को दे आपको क्यूं दे अर अगला को क्यूं ना दे धनी एक लाइन के दवो अभी आज के देट में विधायक के पेमेंट्स है दू लाग बाकतर हजार रुपिया है यादि हमनी पार्टी से कोई विधायक ही बंतो ना तो दू लाग बाकतर हजार के बाकिया को ट्रस्ट बनेतो और पर्टेक परखंड वाजबाएंट रतो विल्कुल अपने वीडियो को भी रिकॉर्ड कर ले जलादिन ने लोग सभा का चुनाव सामने है हम लोग कोड एपिडवीड में गोस्ना करेंगे यदि हम लोग चुनाव जीत जाते हैं और जो भी स राष्टपती केबाल एक तूल्किट बनके रहा गया है आज के इस व्यवस्था में अब आप बोलेंगे कैसे ताम उधारन देते हैं चुकि बहुत साई लोग भक्त लोग है थोड़ा भक्त लोग कर चसमा उतारना चाहेंगे आज मानण्यया राष्टपती महोदाय संसद क उध्वाटन में क्यों नहीं गई आज मानण्यय राष्टपती महोदाया राम मंदिर के प्रान परतिष्टा में क्यों नहीं गई बताईए ना भारत देश के कानून में राष्टपती को पहला नागरिक बोला जाता है यानि एक प्रोटोकॉल होता है यदि राष्टपती म मेडाम, जिस संसत में बैठे थी, संसत किन से मिलके बनता है? पड़े लिखे लोग, संसत किन से मिलके बनता है? संसत तीन चीजों से मिलके बनता है? लोकसभा, राजसभा, राष्टपती और राष्टपती उद्गाटन में नहीं क्यों? ना देश का प्रोटोकॉल है, अगर राश्पति जाएंगी तो प्रधान मंत्री को खड़ा हो करूंगा वेलकम करना होगा और यह राजा साथ को मंजूर नहीं है भले भक्तों को चिर लग रहा होगा बदले आपको बुरा लग रहा होगा लेकिन कभी-कभी दिमाग से काम लिजेगा यही सचाहिए चले राश्प अब दूर रखना चाहते हैं संसद्वाण कहने गई भाई शंसद्वाण को उद्वाटर में कहने गई राश्पति प्यारे भक्तों प्यारे भक्तों आरे उत्मा चोड़िये दो हजर पाच में अच्छर धाम मंदिर का उद्वाटर न गया था उस समय एक मुसलीम और एक सी लेकिन घर जब चले जाएगा दिल से सोचेगा कि राश्पति क्यों नहीं गई अगर पढ़े लिके लोग है भले वो डरते हैं उन्चे इमांदारी से पूछेगा राश्पति क्यों नहीं गई एक ही लाइन था कि अगर राश्पति जाएंगे तो प्रोटोकल में पर्धान मंत्री को गुल्दस्ता लेके या जो भी है खड़ा होकर उनका वेलकम करनावाद इसी दप्रोटोकल अप इंडिया आप चाहे तो गुगल के लिए कि भारत पहला डागरी कौन दुसरा कौन तिसरा कौन चोता कौन पजबा कौन आरे पाचवे नंबर तक प्रधान मंत्री नहीं आता है देश्के पहला राश्पति होते हैं दूसरा सैदूफ राश्पति होते हैं फिर सायद पूर्ब राश् पाल होते हैं और जो चीफ जुस्टिस अब इंडिया होते हैं उसके बाद प्रधाल मंतरी के नमबर आता है चुकि हमें इस विसे में खुड़ा कम अपजेड किये हैं लेकिन हमको मालूम है कि साइज कौप पांस में भी प्रधाल मंतरी नहीं आते हैं जैसे परजात के पहला अपने को ने मुख्या जीला को ने कलेक्टर राइस का को ने मुख्य मंतरी राजबाल राजबाल उसी पर कर देश के प्रथम नागरिक राष्टपति होते हैं यह राजा सावर्ण को इसलिए नहीं बुलाएं आप तो देखते हैं कितना तगड़ा फोटो किसते हैं हम यह लोचना नहीं हम यह सचा ही बता रहें वाकि एसा नहीं उन्हें अच्छा काम नहीं किया होगा किया होगा लेकि राष्टपति का नहीं बुलाया जाना यही है कि प्रोटोकॉल में मानन्य यसच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च मरेंद्र मोदी को खड़ा होना परता इसलिए राष्टपदी मेडम नहीं बुला गए दुसरा कोई कारण नहीं इसलिए बोलते हैं थोड़ा पढ़ा लिखा किजी चीजों को जाने आर ठीक है मोदी के विरोधी थोड़ी है उनकी नितियों पर बात करते हैं उनकी नहीं बड़ी हस्ति सा हमारी छमसा भी नहीं बाए बाए तो इसलिए थोड़ा पढ़िया लिखिये चीजों को समझे नहीं तो आने वाले दिन हमारी बहुत दूरदसा होगी आने वाले दिन हमारी सुती और भी बद्च बस्तर होगी जमीने हमारे इसी परकार लूट ली जाएंगी क्योंकि धीरे-धीरे अब कोईला खतम होगा धीरे-धीरे जब कोईला खतम होगा तो कोईला माफिया कहां ट्रांसपर होगा भूमी माफिया में हो गिया है कोईला माफिया भूमी माफिया में ट्रांस्पर हो चुका है और याल रखिए माफिया जार्खंडी नहीं होता है परिक्षा माफिया भी नया है सुने हमारे देवेंद्रुदा को धमकी दिया जाता है तो एक बात क्या देंगे चैए देवेंद्रदार है चैए कोई सातिर है अगर किसी प्रिक्चा माफ्या के माध्यम से चोट पोचाई गई तो जारखंड के हरे गर से निनमल और बिरसान निकलेगा फिर मत बटा फिर नदियों का पानी का रंग भी बदलेगा और परासनात के पहार के पत्तों का भी रंग बदलेगा तब हमें खेर कानून योरा समयधानिक मत कहिए कोई कलत बात नहीं बोल रहे जो कड़वी बात वो बता रहे कोईला माफ्या भू माफ्या बन चुके है क्योंकि जमीने में टाका हो कोईला में लो कोईला सिराय लग लो अब जमीन में टाका हो अब तोहनी के कैसे बचाना हो नाय बचाना हो समझ ले सेकातीर अब बहुत भाइगले मनंडिया सच्पी परदान मंत्री बहुत भाइगले मनंडिया राहुल गांबे अब जारखंडियक पे ही बोट होना चाहिए तमीन नाटू में अच्छा इक बात बताओ पसी मंगाल में बंगाल के और जदी एंडिया यूप्यके बोट नहीं है इसलिए बंगल का अगमी देखें हमेशा अस्थानिय पाटी वो देता है